हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ का UP Board और CBSE बोर्ड का एक पोएम पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है dust of snow. Dust of snow, ये जो हमारे पोएम का जो टाइटल है, यहाँ पे डस्ट का मतलब होता है धूल, लेकिन हम यहाँ पे इसको धूल नहीं, यहाँ पे ये होगा बर्फ़ के छोटे-छोटे टुकड़े। इस पोएम को पढ़ने से पहले आइए कुछ चीज़ों के बारे में जानते हैं। आप लोग कई बार देखे होंगे कि कोई जब एक जगह से दूसरी जगह जब जा रहा होता है और रास्ते में जब एक बिल्ली होती है या कोई एक सियार होता है, जब एक पार से दूसरी पार जब वो चला जाता है, यानी सड़क के दूसरी तरफ हो जाता है, तो कुछ लोगों का ये मानना होता है कि वो उनके रास्ते को काट दिया है और इस तरह से जिस जगह पे वो जा रहे हैं वहाँ पे जाने से या तो ना ही उनका काम अच्छा होगा और ना ही वहाँ पे ठीक से वो पहुँच पाएंगे। तो इसको वो नेगेटिव वे में ले लेते हैं। और कुछ लोग जो ऐसे होते हैं जो रंगों को लेकर के भी आ, सही या गलत मानते हैं। कुछ लोगों का मानना होता है कि अगर यहाँ पे किसी और रंग का कपड़ा होगा तो उनके लिए बेहतर होगा, वहीं पे जो काला रंग होगा वो उनके लिए ख़राब साबित होगा। तो इस तरह से ये जो रंगों के चीज़ों को लेकर के और क्या सही है क्या गलत है, किस तरह से यानी विज्ञान जिन चीज़ों को मानता है वो, वो ये होता है कि जो सत्य है यानी जिसको सिद्ध किया जा सकता है, विज्ञान यानी साइंस उन सारी चीज़ों को मानता है। और जो इस तरह के जो भेदभाव हैं इन सारी चीज़ों को विज्ञान नहीं मानते हैं। तो इस तरह से जो हमारे जो पोएट हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट, वो भी कुछ विज्ञानवादी ही हैं और विज्ञान को ही मानते हैं। और उनका क्या मानना है, आ, इस पोएम को पढ़ते हैं और जानते हैं। तो पोएम यहाँ से शुरू होता है। लिखा हुआ है, the way of a crow soak down on me the dust of snow from a hemlock tree. तो स्टूडेंट्स देखिए, जो कौवा होता है उसका रंग जो होता है वो क्या होता है, काला होता है। तो इस तरह से क्या होता है, जब उस समय पोएट एक, एक जगह पर जा रहे होते हैं और वो जो जगह होता है वो बर्फीला जगह होता है और उस बर्फीले जगह पे एक पेड़ होता है जिसका नाम होता है हेमलॉक ट्री। उस पेड़ के पास वो रुकते हैं। ठीक वहीं पे उस पेड़ के ऊपर एक किसी डाल पे एक कौवा बैठा हुआ है और कौवा जो अपने पंजे से या अपने चोंच से कोई हरकत करता है और उस उसके हरकत की वजह से जो बर्फ़ के जो छोटे-छोटे जो टुकड़े होते हैं वो पोएट के ऊपर गिर जाते हैं। जिस समय पोएट का जो मूड होता है वो बिल्कुल ऑफ होता है, यानी वो मूड सही नहीं होता है।
तो इस तरह से इस लाइन में ये चीज़ कहा जाता है, एक बार फिर से बता रहे हैं, the way of crow shook down on me, जो कौवा है वो कुछ हिला के मेरे ऊपर गिरा देता है और जिस तरह से गिराता है, the dust of snow from a hemlock tree, यानी उनके ऊपर क्या गिराता है, dust of snow, बर्फ़ के छोटे छोटे टुकड़े। और कहाँ से गिराता है, from a hemlock tree, hemlock tree से। हेमलॉक ट्री क्या होता है, हेमलॉक ट्री जो होता है बर्फीले स्थान पे पाया जाने वाला यह एक पेड़ है और यह जो पेड़ होता है वो जहरीला होता है। तो इस तरह से देखा जाए तो क्रो यानी जो कौवा है उसका जो रंग है वो काला है और हेमलॉक जो ट्री है वो भी क्या है, जहरीला है, यानी इसको पत्तियों को या इसके बीज को खाने से किसी की मृत्यु हो सकती है। तो इस तरह से इसको भी नेगेटिव वे में लिया जाता है, यानी लोगों का मानना है कि ये नेगेटिव है, यानी सही नहीं है। तो आइए आगे देखते हैं इसमें क्या होता है। He has given my heart a change of mood. अभी अभी हम आप लोगों से बताएँ कि जब पोएट उस जगह पे जब जा रहे होते हैं दूसरे जगह पे, तो जब रास्ते में उस हेमलॉक ट्री के पास जब वो रुकते हैं तो उस समय उनका मूड बहुत ही ख़राब होता है, सही नहीं होता है। लेकिन जब उनके ऊपर बर्फ़ के छोटे छोटे टुकड़े जब कौवे के आ, किसी हरकत की वजह से जब उनके ऊपर गिर जाते हैं तो यहाँ पे उनको क्या होना चाहिए, उदास थे उनको और भी ज़्यादा उदास होना चाहिए, ठीक है। लेकिन वो यहाँ पे उदास नहीं होते हैं, बल्कि ये क्या कहते हैं, he has given my heart a change of mood. जो यहाँ पे जो मूड है वो हमारा, उनका जो पोएट का जो मूड होता है वो पूरी तरह से चेंज हो जाता है, यानी अब वो खुश हो जाते हैं। And saved some part of a day I had ruined, और जो बाकी का जो दिन होता है जो ख़राब हो जाने वाला होता है वो ख़राब होने से उनका दिन बच जाता है। यानी वो यहाँ पे नेगेटिव वे में इस चीज़ को नहीं लेते हैं, बल्कि पॉजिटिव वे में लेते हैं कि हमारा जो दिन है अब वो ख़राब नहीं होगा। अगर इसी चीज़ को नेगेटिव वे में लेते तो क्या होता, वो ये सोचते हैं एक एक तो हमारे सामने काला कौवा आ गया और दूसरा जो हेमलॉक ट्री है, जो जहरीला पेड़ है, उसके पास मैं रुका और इसके ऊपर से कौवे ने, उस काले कौवे ने मेरे ऊपर कुछ गिरा दिया। अब मैं जिस जगह पे जा रहा हूँ वो हमारा दिन अच्छा नहीं गुजरा, उस जगह पे मेरा दिन अच्छा नहीं होगा, या जिस काम के लिए मैं जा रहा हूँ वो हमारा काम अच्छा से अब नहीं होगा। अगर इस तरह से वो, वो पोएट सोचते हैं तो शायद वो वहाँ से नहीं जाते हैं, लेकिन वो इस चीज़ को नेगेटिव वे में ना लेकर के एक पॉजिटिव वे में लेते हैं। जो उनका जो मूड होता है जो ख़राब होता है वो उस समय उनका मूड क्या होता है वो सही हो जाता है। सही किस लिए होता है, क्यों होता है? जब इस चीज़ को वो पॉजिटिव वे में लेते हैं। रॉबर्ट फ्रॉस्ट यानी जो पोएट हैं वो इस चीज़ को पॉजिटिव वे में लेते हैं, इस तरह से उनका जो मूड होता है वो सही हो जाता है। तो आइए इस पोएम के राइमिंग के बारे में जानते हैं। राइमिंग तो यहाँ पे जो हमारे फर्स्ट स्टेंजा के जो लास्ट में जो लिखा है क्रो, क्रो का जो राइमिंग बनेगा वो हमारे फर्स्ट स्टेंजा के थर्ड लाइन में लिखा है स्नो, तो क्रो का राइमिंग होगा स्नो। और फर्स्ट स्टेंजा के सेकंड लाइन में लास्ट में लिखा है मी, तो मी का जो राइमिंग बनेगा वो हमारा लास्ट लाइन में लिखा है ट्री, तो मी का होगा ट्री। आइए दूसरे स्टेंजा में देखते हैं। दूसरे स्टेंजा में जो राइमिंग हमारा बनेगा वो ये चीज़ बनेगा हार्ट। बच्चों इसको H E A R T heart, heart नहीं पढ़ते हैं, इसको हार्ट पढ़ते हैं। तो हार्ट का राइमिंग बनेगा थर्ड लाइन में हमारा लास्ट में लिखा है पार्ट, तो हार्ट का होगा पार्ट। और सेकंड लाइन में लिखा है मूड, तो मूड का जो राइमिंग बनेगा वो हमारा लास्ट में लिखा है रूट, तो मूड का राइमिंग होगा रूट। आशा करते हैं ये जो पोएम है आप लोग को पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। हम आप लोगों के लिए ऐसे ही हर क्लास का इंग्लिश का वीडियो लेके आते रहेंगे और हमारा मकसद यही है आप लोग के पढ़ाई को और भी ज़्यादा आसान बनाना, आसान से भी ज़्यादा आसान बनाना। इसके लिए आप लोगों को कोई भी काम नहीं करना है, बस एक ही काम करना है, बस हमारे साथ आप लोग को जुड़े रहना होगा। तो आशा करते हैं इन फ्यूचर आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर और सब्सक्राइब भी कर दीजिए, ताकि हम आपके लिए और भी ज़्यादा और भी मज़ेदार और भी अच्छे अच्छे वीडियो लेके आते रहें। धन्यवाद। जय हिंद।